नमस्ते मेरे प्यारे बच्चों, मैं सीमा सिंह आनंद ट्यूटोरियल में आप सभी लोगों का हार्दिक स्वागत करती हूँ। बच्चों, आज हम होली विषय पर निबंध लिखेंगे और मुझे पता है कि सभी बच्चों को होली खेलना बहुत पसंद है। अभी होली आई भी नहीं है और बच्चे होली खेलना शुरू कर दिए हैं। रास्ते पे जाओ तो बच्चे पन्नी में पानी भरकर मारना शुरू कर दिए हैं, लेकिन ये गलत है बच्चों। होली के दिन ही होली खेलिए। आप लोग जो पन्नी में पानी भर के फेंकते हो वो जोर से लगता है, तो आपको ऐसा नहीं करना चाहिए। कोई अपने घर से किसी काम के लिए बाहर जा रहा है और आप पन्नी में पानी भरकर उसे मार रहे हो तो उसे चोट भी लगती है, उसके कपड़े भी गीले हो जाते हैं और उस व्यक्ति को कहीं जाना है तो वहां पर वो गीले कपड़ों के साथ कैसे जाएगा। तो बच्चों, हमें ये सब नहीं करना है। होली बहुत अच्छा त्योहार है, रंगों का त्योहार है, लेकिन उसे आप होली के दिन ही मनाइए। पहले से आप होली मत बनाइए और किसी दूसरे को तकलीफ मत दीजिए। होली का त्योहार आनंद के लिए है, किसी को दुख देने के लिए नहीं है। ठीक है बच्चों, तो चलो आज हम होली विषय पर निबंध पढ़ेंगे। होली हिंदू धर्म के प्रमुख त्योहारों में से एक है, जिसे रंगों का त्योहार भी कहा जाता है। ये जो हमारा भारत देश है, इसमें बहुत धर्म के लोग रहते हैं, लेकिन जो हिंदू लोग हैं, हिंदू धर्म के लोगों का ये प्रमुख त्योहार है। और ये जो होली का त्योहार है, इसे विभिन्न रंगों से मनाया जाता है और होली को रंगों का त्योहार भी कहते हैं। चलो आगे देखते हैं। होली हर साल फागुन मार्च के महीने में विभिन्न प्रकार के रंगों के साथ मनाई जाती है। जो होली का त्योहार है, ये हर साल मार्च महीने में मनाया जाता है। होली का त्योहार पूरे भारत में बहुत ही धूमधाम से मनाया जाता है। बच्चों, जो होली का त्योहार होता है, ये हमारे भारत देश में सभी लोग बहुत धूमधाम से मनाते हैं। आजकल तो सभी धर्मों के लोग होली के त्योहार को बहुत धूमधाम से मनाते हैं। आगे, इस दिन घरों में तरह-तरह के पकवान बनाए जाते हैं। आप लोगों को तो पता है, है ना, होली के दिन कितने सारे पकवान बनाए जाते हैं सभी घरों में। होली का त्योहार लोग आपस में गले लगकर और एक दूसरे को रंग लगाकर मनाते हैं। जिस दिन होली रहती है उस दिन बच्चों आप लोग भी अपने दोस्त के यहाँ जाते हो, उनको रंग लगाते हो, गले मिलते हो, मिठाई खिलाते हो, है ना।
आगे देखो, इस दौरान धार्मिक और फागुन गीत भी गाए जाते हैं। होली के दिन हम रंगों से खेलते हैं, मिठाई खाते हैं और गाने भी गाते हैं होली पर आधारित। आगे, होली से एक दिन पहले होली का दहन किया जाता है। बच्चों, जब हम होली मनाते हैं उसके एक दिन पहले हम होली का दहन करते हैं, होलिका जलाते हैं। आप लोगों के यहाँ जलाते हैं कि नहीं जलाते हैं, मुझे कमेंट करके बताइए कि टीचर हमारे यहाँ नहीं होता है, हमारे यहाँ नहीं करते हैं। ठीक है, चलिए मुझे फटाफट कमेंट करिए। आगे, होली का त्योहार मनाने के पीछे एक प्राचीन इतिहास है। बच्चों, होली का त्योहार क्यों मनाया जाता है, इसके पीछे भी एक कारण है, हम उसे देखेंगे। प्राचीन समय में हिरण्यकश्यप नाम का एक असुर था। बच्चों, बहुत साल पहले प्राचीन काल में हिरण्यकश्यप नाम का एक असुर था, राक्षस था, जो भगवान विष्णु का विरोधी था। वो जो हिरण्यकश्यप था ना बच्चों, वो विष्णु भगवान का विरोधी था, उसे बिल्कुल नहीं मानता था भगवान को। जो हिरण्यकश्यप था वो भगवान की पूजा नहीं करता था, उनका विरोधी था। वो कहता था कि मैं ही भगवान हूँ। चलो आगे देखते हैं। उसकी एक दुष्ट बहन थी। जो हिरण्यकश्यप था ना बच्चों, उसकी एक बहन थी जिसका नाम होलिका था। वो जो हिरण्यकश्यप था ना बेटा, तो उनकी एक बहन थी और उस बहन का नाम था होलिका। कश्यप के पुत्र प्रहलाद भगवान विष्णु के बहुत बड़े भक्त थे। जो हिरण्यकश्यप था ना बेटा, वो तो भगवान को बिल्कुल नहीं मानता था, लेकिन उनका एक बेटा था और वो भगवान विष्णु की बहुत पूजा करता था, वो उनका भक्त था। इसी कारण कश्यप ने अपनी बहन होलिका से पुत्र प्रहलाद को जान से मारने के लिए लेकर आग में बैठने को कहा। जो हिरण्यकश्यप था वो सबको कहता था कि नहीं, कोई भगवान की पूजा मत करो, विष्णु भगवान की पूजा मत करो, लेकिन उसका बेटा ही नहीं सुनता था। बाकी लोग तो डर के मारे नहीं करते थे, लेकिन जो उसका बेटा था भक्त प्रहलाद, वो उसकी बात सुनता ही नहीं था और वो विष्णु भगवान की ही पूजा करता था। तो हिरण्यकश्यप ने अपनी बहन होलिका को कहा कि तुम मेरे पुत्र को, मेरे पुत्र मतलब बेटा, आप मेरे बेटे को होलिका में लेकर बैठ जाओ, आग में लेकर बैठ जाओ।
क्योंकि जो होलिका थी ना बच्चों, उसे आग से जलने का डर ही नहीं था। उनको भगवान का आशीर्वाद था कि होलिका को अगर हम जलाएंगे तो भी वो नहीं जलेगी, ऐसा होलिका को वरदान था। तो हिरण्यकश्यप अपनी बहन होलिका को कहता है कि आप मेरे बेटे को लेकर आग में बैठ जाओ। चलो आगे देखते हैं। क्योंकि होलिका को आग में ना जलने का वरदान प्राप्त था। क्यों हिरण्यकश्यप ने अपनी बहन को क्यों बोला आग में लेकर बैठ जाओ, आग में हम बैठेंगे तो जल जाएंगे। लेकिन हिरण्यकश्यप को पता था कि जो उनकी बहन है होलिका, उन्हें भगवान का वरदान था कि वो आग में कभी भी जल नहीं सकती हैं। इसलिए हिरण्यकश्यप अपनी बहन होलिका से कहता है कि आप मेरे बेटे को लेकर आग में बैठ जाओ। उसके बाद होलिका प्रहलाद को लेकर चिता में बैठ जाती है। फिर उसके बाद जो हिरण्यकश्यप की बहन रहती है होलिका, वो प्रहलाद को गोदी में लेकर आग में बैठ जाती है। लेकिन प्रहलाद आग में सुरक्षित बचे रह जाते हैं, जबकि होलिका उसी चिता में जलकर भस्म हो गई। हिरण्यकश्यप को पता था कि मेरी बहन होलिका आग में बैठेगी तो भी वो नहीं जलेगी, क्योंकि उसे भगवान का वरदान था। लेकिन क्या होता है बच्चों, जैसे ही होलिका भक्त प्रहलाद को लेकर आग में बैठती है, होलिका जल जाती है और भक्त प्रहलाद बच जाता है, उसे कुछ भी नहीं होता है। समझे बच्चों, जो होलिका रहती है वो जल जाती है क्योंकि वो गलत काम करती है। हम किसी को तकलीफ देंगे वो तो अच्छी बात नहीं है। वो प्रहलाद को जलाना चाहती थी, क्यों? क्योंकि उनके भाई ने कहा था। लेकिन ये गलत है, हम किसी को नुकसान पहुंचाएंगे तो हमें ही नुकसान होता है। तो जो होलिका थी वो प्रहलाद को आग में लेकर बैठ जाती थी, बैठ जाती है, जिसके कारण होलिका जल जाती है। लेकिन प्रहलाद भगवान जी का भक्त था और वो इसलिए बच जाता है। ठीक है बच्चों, तो यहाँ पर ये जो हमारी होली निबंध था, होली पर निबंध, वो यहीं पे समाप्त होता है। ठीक है, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और अपने दोस्तों को शेयर करिए। हैप्पी होली, जय हिंद, जय भारत।